decimal को फ्रैक्शन में चेंज करना, यही है क्वेश्चन में कह रहा है कन्वर्ट इनटू डेसिमल्स, जो नंबर गिवन होते हैं उनको डेसिमल में चेंज करना। तो ध्यान से देखिए, मैं कुछ एग्जांपल दे रहा हूं, आप बिल्कुल समझ जाएंगे। जैसे लिखा 0.04, अब यहां पर इसको फ्रैक्शन में लाना है, तो जिस किसी भी नंबर को फ्रैक्शन में लाना होता है तो उसके नीचे अपॉन लिखिए और जहां पर डेसिमल लगा हुआ है उसके नीचे 1 लिखिए। इधर जितने डिजिट हैं उतने जीरो बनाइए। अब ये जीरो हटा देंगे, क्वेश्चन बन जाएगा, आंसर बन जाएगा 4/100। लेकिन यहां कह रहा है सिंपलेस्ट फॉर्म, सिंपल मतलब इसको कटने वाला, अगर किसी नंबर से पूरा डिवाइड हो रहा है तो इसको डिवाइड कर सकते हैं। देखिए 4 से ये भी कट रहा है, ये भी कट रहा है। ऐसा नंबर सेलेक्ट करना है जिससे दोनों नंबर डिवाइड हो जाएं। 4 से डिवाइड करिए आप तो 4 1 जा 4 और ये आ जाएगा 4 2 जा 8 और 5 जा 1/25। ये इसका रिजल्ट है। लेकिन अगर कोई नंबर बीच में decimal लगा हुआ है जैसे 13.45, तो भी 1 आपको इसी के नीचे decimal के नीचे ही 1 लिखना है और ये हट जाएगा। अब इसको किसी एक नंबर से दोनों जिससे कटते हो डिवाइड कर दीजिए। 5 से 5 2 जा 10, 5 6 जा 30, 5 9 जा 45 और 5 से इसको करेंगे 2 जा, और ये आपको रिजल्ट प्राप्त होगा। ये सिंपलेस्ट फॉर्म है। और इसको मिक्स फ्रैक्शन में भी जब नीचे का नंबर छोटा हो तो उसे मिक्स फ्रैक्शन में लिखते हैं। ये कोशिश करिए, ऐसे करके क्वेश्चंस आप सॉल्व करें तो सारे नंबरों को आप decimal को फ्रैक्शन में चेंज कर पाएंगे।